हेलो दोस्तों स्वागँ आप सभी का नहीं वीडियो के अंदर इस वीडियो के अंदर हम आपको यह बताने के Gemini application को delete के से करे Gemini app delete के से करते हैं तो इस वीडियो के अंडर आपको completely process बतौँगा Gemini app अगर आपको delete करना है तो वह हो गा के से और Gemini app delete करने से आपको क्या benefit मिलेगे या फिर क्या नुकसान होगा इसको delete के से किज जाया जाता है किसी भी phone में आप जो है Gemini को किस तरीके से delete करोगे आप यह आप देख सकते हैं हमारे phone में by default है Gemini का application आई है जो कि हमने install नहीं के लिगिन by default आचुका है ठीक अब इसको हटाना कैसे है हटानी के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे इस application के app के ऊपर long press कीचे दबा के रखेंगे कुछ इस type से आ जाएगा ऊपर यहाँ पर app info की symbol बन चाएगी अगर नहीं आता है तो यसी में disable की बटन आ जाएगी जिन लोगों के पास Samsung की phone होती है उसमें तो disable आ जाता है ठीक यहाँ पर आ चुका है लेकिन जिन लोगों के बाद दूसरी phone है उसको यहाँ पर app info में जाना होगा उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे यह Google का app info open हुआ है बिस्टिकली यह जेमिन अप्लिकेशन गूगल की तरफ से आता है Google Assistant का ही एक तरीकी से भाई है यह ठीक है अब यहाँ पर आप disable पर क्लिक करेंगे और disable app पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद यह जो है जेमिनी की जो अप्लिकेशन है वो यहाँ पर अनिस्टॉल हो जाएगी डिलीट हो जाएगी मैं आप अपको करके दिखाता हूँ तो disable मैं ने कर दिया अब यहाँ पर देखना कोई भी जेमिनी के application हमारे सामने नहीं है वापस हमें इसको enable करना है वापस enable करेंगे तो यह वापस enable भी हो जाएगा तो इस सरा प्रोसेस है इसका अगर आपको वीडि क्याविया पर दरूर कीजिएगा